जो हल्ला उल्ला भवा कि उनकी लड़की भाग गई हैं तिके बाद के यहाँ पता चला कि मार के लटकाई दी नहीं तो हम लोग तो कुछ जनता ना है ना। लोग हमारे लोग उनसे लोगन से कोई संबंध है ना है मुसलमान से ना। लालपुर के रहे हमारे लोगन के और उनसे कोई बात ही चीत ना ही। ये झूठ बता रही हैं।
कल दिन भर ये जो छोटू है वो वहीं पर रहे।
सुबेरा से न घर रहे हैं, दो बजे से न मंझलीपुरा कहाँ गए हैं। मंझलीपुरा में जाके पूछ लो जहाँ गए हैं वहाँ जाके पूछ लो कि छोटू यहाँ आए हैं छठी में कि नहीं आए।
Lakhimpur के निघासन के तमोलिनपुरवा गांव में जो दो सगी बहनों की हत्या की बात आ रही है, उसमें जो सबसे बड़ा आरोप है वो तमोलिनपुरवा के ही एक छोटू नामक युवक के ऊपर आरोप लगाया गया है, जिसको छोटू को बताया जा रहा है कि पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। हम अब छोटू के घर पर भी चलते हैं, उनको भी जानेंगे कि उनका क्या कहना है, उसके परिवार का क्या कहना है, क्या कहते हैं उसके घर के लोग। जो दोनों बच्चियां हैं, इनके घर वाले कह रहे हैं कि छोटू और उनके तीन साथियों ने उनको अगवा किया और फिर उन अपने साथियों के साथ मिलकर के उसको पहले बलात्कार किया, फिर उसको आ, हत्या कर लटका दिया। कल छोटू कहाँ थे, क्या है?
छोटू कल मंझलीपुरा में यहाँ रहा है, कल मंझलीपुरा में यहाँ हमारे रिश्तेदारी में यहाँ छठी रहा है, दो बजे के रहे हमारे यहाँ छोटू गए हैं मंझलीपुरा का यहाँ।
मंजलीपुरवा यहाँ से कितना दूर है?
यह है तेरे ही ठौरा थोड़ी दूरी में यहाँ मंझलीपुरा
कितने कि, यहाँ से कितना दूर, कितने किलोमीटर होगा?
एक दो किलोमीटर हुई है मंझली।
अच्छा, दो किलोमीटर दूर गांव में गए थे।
हाँ, मंझलीपुरा रिश्तेदारी में यहाँ छठी रहा है तो वहाँ से ने फोन आ रहा है तो वो वहाँ चले गए रहे रिश्तेदारी के यहाँ।
अच्छा
और तिके बाद के सब भड़म्मा भवा है, जो हल्ला उल्ला भवा कि उनकी लड़की भाग गई हैं। तिके बाद के यहाँ पता चला कि मार के लटकाई दी नहीं तो हम लोग तो कुछ जनता ना है ना।
अच्छा, आप लोग कुछ नहीं जानते कि ये लोग,
हाँ, हमारे लोगन के यार भैया कोई दोष ना, हम लोग कुछ जनता ही ना है ना।
तो छोटू का पुलिस पकड़ ली इसे?
तो कहे ये जब वहाँ नाव लिखावे लगी हैं तब आए हैं पुलिस वाले तो छुड़कन्ने के यहाँ हमारे यहाँ पकड़ ले गए हैं।
छुटकन्ने मतलब आपके पति?
हाँ, उनका पकड़ ले गए छोटू का यहाँ पुलिस वाले।
अच्छा, छोटू करत कहाँ है?
छोटू करते कहाँ है, काम वाम करते हैं, गन्ना उन्ना छीलते हैं, मंजूरी उंजूरी करते हैं और क्या करते हैं।
अच्छा, वो जो उनकी माँ है वो कह रही हैं कि छोटू के साथ तीन और जो उनके दोस्त हैं वो भी आए थे। पीले रंग की बाइक है, बाइक है कोई छोटू के पास?
पीले रंग पीले रंग की भैया बाइक ना है, हमारी सिटी हंड्रेड गाड़ी है और ढकरवा चौराहे एजेंसी पर की है, हमारे पास कागज रखे हैं।
मोटर मोटरसाइकिल है? नहीं तो वो वो जो है जो तीन और लड़के रहे वो बगल के गांव के मुसलमान बताए जा रहे हैं, वो लोग कौन हैं?
वो लोग हमारे लोग उनसे लोगन से कोई संबंध है ना है मुसलमान से ना। लालपुर के रहे हमारे लोगन के और उनसे कोई बात ही चीत ना ही।
ये झूठ बता रही हैं।
कल जो है दिन भर ये गायब रहे, कल दिन भर ये जो छोटू है वो वहीं पर रहे।
सुबेरा से न घर रहे हैं, दो बजे से न मंझलीपुरा कहाँ गए हैं। मंझलीपुरा में जाके पूछ लो जहाँ गए हैं, वहाँ जाके पूछ लो कि छोटू यहाँ आए हैं छठी में कि नहीं आए हैं। वहाँ के थोड़ा ना झूठ बताए दिया हैं।
वहाँ दो बजे से कितने बजे तक छोटू रहे हुआ?
दो बजे से न वहाँ रहे हैं, अरे सात आठ बजे रात तक का। तिके बाद के हाँ हम नंबर लगाना है, जब यहाँ ये सब हल्ला उल्ला होए लगे तो हम कहन घर का आओ, ऐसे ऐसी बात है। तब घर आए हैं, तब घरे है फिर पुलिस वाले कहला छोटू तुम्हारे नाम तो कहला हाँ, तो बैठा लीन गाड़ी पर ले चले गए।
अच्छा, छोटू का हियां से पकड़ ली?
हाँ, घर से लेके गए।
छोटू का तुम्हें बुला रहा है?
हाँ, हम है भैया नंबर लगा के बुला रहे हैं, हम कहना ऐसे ऐसी बात है और तुम्हारा नाम लेते ही कहा नहीं वह करवाई नहीं तो तुम घर का आओ, तो घर आए हैं, तब घर से लेके गए हैं पुलिस वाले।
ये जो आरोपी है छोटू, उसकी पत्नी है, जिनका साफ तौर पर कहना है कि कल उनका पति छोटू एक पास के ही गांव में एक फंक्शन था, पारिवारिक फंक्शन था, जिसमें शामिल होने के लिए वो गया था और उसी शामिल होने के लिए करीब दो बजे गया था और शाम को सात से आठ बजे के करीब का पूरा गांव वहां पर फंक्शन में मौजूद था। जब यहां पर हल्ला हुआ कि दो लड़कियों की यहां पर अगवा करके हत्या कर दी गई है और उसमें नाम छोटू का आया, तो पत्नी का कहना है कि उन्होंने फोन करके छोटू को बुलाया और यहां से फिर छोटू को पुलिस अपनी हिरासत में लेकर चली गई है।